Welcome to Rezang La education. आज हम स्टार्ट करने वाले प्यारे बच्चों hajmola series, जिसके अंदर हम सुपर फास्ट रिवीजन करेंगे सभी टॉपिक्स का। जहां पर भी आपको दिक्कत है आप बताइए, हम उन टॉपिक्स को ब्रॉडली एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम स्टार्ट करें unit dual nature of matter and radiation. सबसे पहले इसके अंदर जो मैटर और रेडिएशन होता है, रेडिएशन के पास अपने पास बताए जाते हैं दो नेचर होते हैं, जैसे कि वेव नेचर। तो वेव नेचर के अंदर थ्योरेटिकली जो एक्सप्लेनेशन दी गई थी मैक्सवेल के इक्वेशंस के द्वारा कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो वेव होती है उसके पास वेव नेचर होता है, जिसका प्रूफ हर्ट्ज एक्सपेरिमेंट के द्वारा प्रोवाइड किया गया 1887 के अंदर। और ये फिनोमेना इंटरफेरेंस, डायफ्रैक्शन और पोलराइजेशन जो वेव नेचर के द्वारा ही एक्सप्लेन किए जा सकते हैं। तो दूसरी तरफ पार्टिकल नेचर के अंदर जो मैक्स प्लैंक होते थे, नई थ्योरी के साथ आते हैं कि E is equal to H nu, उनकी जो एनर्जी है फोटॉन्स की, तो उन्होंने बताया कि एक्सरे हो चाहे यूवी रेडिएशन हो चाहे इंफ्रारेड रेडिएशन हो, सभी के अंदर जो एनर्जी होती है वो पैकेट्स बंडल्स की फॉर्म में मिलती है, जिसके ऊपर हम एक्सप्लेन करते हैं फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट या फिर कॉम्पटन इफेक्ट को। तो दूसरी तरफ हम देखें मैटर के रिगार्डिंग, तो डी ब्रोगली एक नए कॉन्सेप्ट के साथ आते हैं कि यूनिवर्स जो है अपना बना हुआ किन से, पार्टिकल्स और रेडिएशंस के द्वारा, और जितनी भी एनर्जी है बेसिकली वो इसी की फॉर्म के अंदर है, ठीक है। और nature love symmetry, so both particle और radiation must have dual nature, जिसको एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई किया गया डेविसन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट हम इसके ऊपर आगे बढ़े तो सबसे अपने जो अगला जो पॉइंट आता है जिसके अंदर हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रॉन एमिशन के बारे में। इलेक्ट्रॉन एमिशन का मतलब क्या होता है, सिंपल कि भाई हमें इलेक्ट्रॉन को मेटल सरफेस से बाहर निकालना है कुछ भी एनर्जी वगैरह प्रोवाइड करके। तो बेसिकली ये चार टाइप का होता है अपने पास। अभी यहाँ पे एक क्वेश्चन आपके बनना चाहिए दिमाग के अंदर कि किसी भी मेटल से इलेक्ट्रॉन खुद से बाहर क्यों नहीं निकल सकता। तो इलेक्ट्रॉन कभी भी खुद से बाहर नहीं निकल सकता है क्योंकि वहां पे सरफेस बैरियर, जैसे इलेक्ट्रॉन निकलने की कोशिश करेगा एक पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाता है जो उसको वापस खींचने का काम करता है। इसीलिए वो सरफेस बैरियर को ओवरकम करने के लिए हमें एक्सटर्नल एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो इलेक्ट्रॉन एमिशन के अंदर चार टाइप्स अपने पास आती हैं। देखिए सबसे पहला जो आता है दैट इज थर्मायनिक एमिशन। तो थर्मायनिक एमिशन के अंदर हम हीटिंग इफेक्ट के द्वारा इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालने का काम करते हैं, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, थर्मियोन्स। जो इलेक्ट्रॉन्स हीटिंग इफेक्ट के द्वारा लिबरेट होकर बाहर निकलेंगे उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, थर्मियोन्स। तो दूसरी तरफ हम फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट के अंदर फोटॉन्स को फोटॉन्स को जब डालेंगे मेटल सरफेस के ऊपर तो इलेक्ट्रॉन्स लिबरेट होते हैं by the light, that is E is equal to H nu. तो ये इलेक्ट्रॉन्स लिबरेटेड फोटोइलेक्ट्रॉन्स कहलाते हैं और जो करंट बनेगा फोटोइलेक्ट्रिक करंट, सेम वहां पे थर्मायनिक करंट कहलाता है। सेकेंडरी एमिशन के अंदर हम हाईली एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन्स को सरफेस के ऊपर ड्रॉप करने का काम करते हैं, जैसे ही वो गिरेंगे वहां पे अपनी एनर्जी को ट्रांसफर करते हैं और नॉकआउट कर देते हैं किनको, इलेक्ट्रॉन्स को, जिनको हम सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स का नाम देते हैं, और ये जो करंट बना सेकेंडरी करंट कहलाता है। नेक्स्ट अपने पास फील्ड एमिशन आता है जिसके अंदर हम एक लार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं। जनरली जो ऑर्डर होता है ten to power eight volt per metre, जिसके अंदर फील्ड इलेक्ट्रॉन्स बाहर लिबरेट होंगे तो उन्हीं को हम फील्ड इलेक्ट्रॉन्स या फिर फील्ड करंट का हम नाम देते हैं। नेक्स्ट उसके बाद चलते हैं आगे, जिसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं अभी डिस्चार्ज ट्यूब, क्योंकि फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट हम पढ़ते हैं तो उसमें डिस्चार्ज ट्यूब के बारे में हम पढ़ते हैं, थोड़ा उसके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले देखिए डिस्चार्ज ट्यूब का मतलब यही होता है कि हमने करंट का कंडक्शन करवाना है ट्यूब के अंदर, कब, लो प्रेशर के ऊपर। अब ये सवाल आता है कि लो प्रेशर के ऊपर ही क्यों होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर क्यों नहीं होता है। तो इसमें देखिए यहाँ पर <laughs> कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर कोई डिस्चार्ज नहीं होता, क्योंकि जब एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर हम देखते हैं कि पॉजिटिव नेगेटिव आयंस इतने पास में आ जाते हैं कि वो रिकम्बाइन कर जाते हैं, ठीक है। तो ये अपना यहाँ पे रहेगा। उसके बाद वर्क फंक्शन की बात करते हैं, फाई नॉट डब्ल्यू से हम इसको डिनोट करते हैं, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसकी ऐसा यूनिट होती है। तो इसमें इसका मीनिंग होता है कि कितनी मिनिमम एनर्जी हम प्रोवाइड करें इलेक्ट्रॉन को ताकि हम उसको नोक कर सकें, बाहर निकाल सकें। तो जनरली लोवेस्ट और हाईएस्ट वर्क फंक्शन की बात की जाएगी, जैसे कि सीजियम अपने पास होता है उसकी वैल्यू 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और ऐसे हाईएस्ट होता है प्लेटिनम के लिए 5.65 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। उसके बाद हम आगे देखिए नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर, यहाँ पे जो हर्ज, हेलवेच और लिनार्ड की ऑब्जर्वेशंस आती हैं, तो इसके अंदर क्या बताया गया, हर्ज ऑब्जर्वेशन ने एक्सप्लेन किया जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव डेवलप की थी कि डिटेक्टर के ऊपर हम स्पार्क को मोर इजीली ऑब्जर्व कर सकते हैं जब हम इसको एक्सपोज करेंगे अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस के द्वारा, तो यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है। सेकेंडली हेलवेच की जो ऑब्जर्वेशन थी उसके अंदर बताया कि नेगेटिवली चार्ज जो भी जिंक प्लेट होती है उसको हम यदि एक्सपोज करते हैं अल्ट्रावायलेट रेडिएशन के थ्रू तो इलेक्ट्रॉन्स लिबरेट होंगे। ये जो गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप है तो बेसिकली इसके ऊपर जो नेगेटिव चार्ज है उसकी वैल्यू वहाँ पे डिक्रीज होने लगेगी। इसका मतलब हम जब भी जो स्ट्रॉन्ग रेडिएशंस होती हैं उनको मेटल सरफेस के ऊपर एक्सपोज करते हैं तो वहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। यहाँ से हमें यही बात समझ में आती है। इसके बाद लिनार्ड ऑब्जर्वेशन के अंदर क्या बताया गया कि जब सुटेबल जो भी मटेरियल है उसको हम एक्सपोज करेंगे यूवी रेडिएशंस के द्वारा तो इलेक्ट्रॉन्स जो फोटो इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलेंगे। अब इन्होंने जो कॉन्सेप्ट दिया था minimum frequency of incident light, इसका मतलब इसके नीचे एमिशन नहीं हो सकता, जिसको हम थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बारे में पढ़ते हैं। तो इसके अंदर दूसरा एग्जांपल दिया गया कि metal other than alkali metal की हम बात करते हैं और उसके ऊपर हम विजिबल विजिबल जो लाइट है या रेडिएशन उनको डालने का काम करते हैं, तो उसमें क्या पाया गया कि कोई भी फोटो इलेक्ट्रॉन्स बाहर नहीं निकल के आते हैं। अब इन्हीं विजिबल लाइट को हम अल्कली मेटल्स के ऊपर डालते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। तो इसका मतलब थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कॉन्सेप्ट यहाँ पे काम करता है। उसके बाद जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आता है उसके अंदर जो क्वार्ट्ज विंडो बेसिकली यहाँ पे दिखाई गई है, इसके अंदर से रेडिएशंस आके गिरती है। तो क्वार्ट्ज विंडो बता दूं ये सिर्फ और सिर्फ ट्रांसमिट करती है अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस को, बाकी रेडिएशन को नहीं करती। क्यों हम इस एक्सपेरिमेंट को पढ़ते हैं, तो इसके अंदर तीन इफेक्ट हम पढ़ने वाले हैं कि effect of intensity, effect of potential difference और इफेक्ट ऑफ फ्रीक्वेंसी। तो सबसे पहले इफेक्ट ऑफ इंटेंसिटी के अंदर हम बात करें तो नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स जो लिबरेट होंगे वो डायरेक्टली डिपेंड करते हैं किसके ऊपर, इंटेंसिटी के ऊपर, ठीक है, जितने, इसीलिए ग्राफ जो प्रोपोर्शनल कर्व है डायरेक्टली वेरिएशन है। उसके बाद जो नेक्स्ट आता है इफेक्ट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस, इसके अंदर क्या बताया गया कि यदि हम सैचुरेशन करंट, सैचुरेशन करंट का मतलब वही करंट होता है जब जितने भी फोटो इलेक्ट्रॉन्स जो एमिट होंगे कैथोड के ऊपर सभी के सभी रीच करते हैं जो एनोड प्लेट है उसके ऊपर, ठीक है ना। तो इसमें जब सैचुरेशन करंट के ऊपर जो स्टॉपिंग पोटेंशियल हम नेगेटिव डायरेक्शन के अंदर जब पोटेंशियल को अप्लाई करेंगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए, जो ट्यूब थी उसके अंदर हम एनोड के ऊपर जो नेगेटिव पोटेंशियल अप्लाई करते हैं तो एक पोटेंशियल आता है जिसके ऊपर इलेक्ट्रॉन्स एनोड को रीच नहीं करते, उसी मिनिमम नेगेटिव पोटेंशियल को हम क्या कहते हैं, स्टॉपिंग कट ऑफ या फिर रिटार्डिंग पोटेंशियल। इस केस के अंदर जो काइनेटिक एनर्जी होती है one by two V max square is equal to E V naught. अब यहाँ पे ध्यान रखना है कि सैचुरेशन करंट होता है वो डिपेंड करता है किसके ऊपर, इंटेंसिटी, लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी इंडिपेंडेंट होती है इंटेंसिटी के ऊपर। अब ये चीज यहाँ पे मेंशन की गई है कि इस केस के लिए यहाँ पर यहाँ पे बताया गया कि दोनों मैंने अलग अलग इंटेंसिटी ले लिया और दोनों के लिए जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है उसकी वैल्यू क्या है, सेम है। जैसे मैंने आई वन आई टू दिखाया, I two is greater than I one, but यहाँ से हमें पता लगता है कि जो स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम है इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी और स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू क्या रहेगी, बिल्कुल ही सेम। नेक्स्ट इसके बाद हम इफेक्ट ऑफ फ्रीक्वेंसी को ऑब्जर्व करते हैं, तो हम सैचुरेशन करंट के ऊपर डील करते हैं यहाँ पर, और उसके अंदर हम देखते हैं कि न्यू टू जब न्यू वन ग्रेटर देन होता है तब स्टॉपिंग पोटेंशियल की डायरेक्ट वेरिएशन होती है किसके साथ, फ्रीक्वेंसी के साथ, और स्टॉप जो सैचुरेशन करंट होता है वो इंडिपेंडेंट होता है किसके ऊपर, फ्रीक्वेंसी के ऊपर। इसको हम लास्ट ग्राफ से भी देख सकते हैं कि सैचुरेशन जो <clears throat> करंट है वो इंडिपेंडेंट है किसके ऊपर, फ्रीक्वेंसी के ऊपर। अब यहाँ पे दो मेटल्स मैंने ले लिए, एक पी और क्यू, इसके अंदर वेरिएशन दिखाया गया है। तो यहाँ पर बेसिकली यदि हम बात करें कि किसका वर्क फंक्शन ज़्यादा है, तो यहाँ पे मैंने दिखाया फाई नोट बाई ई, तो इसका मतलब जो क्यू मटेरियल है उसके लिए, क्योंकि फाई जो होता है बेसिकली किसके बराबर होता है, that is H nu naught, और न्यू नोट की वैल्यू जहाँ पे इंटरसेप्ट है ऑन एक्स एक्सिस, तो इसीलिए क्यू के लिए जो इंटरसेप्ट है वो लार्ज वैल्यू है, तो फाई नोट उसका ज़्यादा रहेगा। जैसे जैसे हम उस एक्सिस के ऊपर बढ़ेंगे काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू डिक्रीज होने लग जाती है। तो बेसिकली आप ये भी कह सकते हो काइनेटिक एनर्जी जब हम ओरिजिन की तरफ मूव करेंगे बढ़ती है, और जो वर्क फंक्शन होता है हम ओरिजिन से दूर जाएंगे वैल्यू उसकी इंक्रीज होने लग जाती है। अब लार्ज ऑफ फोटो एमिशन जो ये ग्राफ पढ़े थे इन्हीं के बिहाफ के ऊपर, सबसे पहला ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बारे में बताता है। नेक्स्ट इसके अंदर पॉइंट आता है कि जितने भी नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं वो डायरेक्टली डिपेंड करते हैं किसके ऊपर, इंटेंसिटी के ऊपर। और मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी जो होती है, और या फिर हम कट ऑफ की बात करें वो भी किसके ऊपर डिपेंड करती है, फ्रीक्वेंसी, लेकिन साथ के साथ वो इंडिपेंडेंट है किसके ऊपर, इंटेंसिटी के ऊपर। और ये एक इंस्टेंटेनियस प्रोसेस होता है, इसके अंदर कोई टाइम लैग नहीं होता, almost ten to power minus nine second जिसको हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो लास्टली इसके अंदर जो फेलियर ऑफ वेव थ्योरी होती है, इसमें जो पॉइंट्स आते हैं अपने पास कि वेव थ्योरी क्यों फेल हो जाती है, to explain the photo electric effect, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आता है। तो सबसे पहला पॉइंट यही आता है कि काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज करती है विद इंक्रीज इन इंटेंसिटी, ऐसा इनका मानना था वेव थ्योरी का। लेकिन ये कॉन्ट्राडिक्शन थी इसकी, kinetic energy E V naught के ऊपर डिपेंड करती है, स्टॉपिंग पोटेंशियल के ऊपर, वो इंडिपेंडेंट होती है किसके ऊपर, इंटेंसिटी के ऊपर। सेकंड पॉइंट यहाँ पे आता है अपना कि इसने थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बारे में कोई भी कॉन्सेप्ट, कोई भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं की थी। थर्डली इनका मानना था इसके बारे में कि भाई एनर्जी जो होगी यूनिफॉर्मली सरफेस के ऊपर गिरेगी, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन होगा, तो इसका मतलब है टाइम का डिले हो रहा है, और टाइम डिले होगा तो ये प्रोसेस इंस्टेंटेनियस नहीं बचेगा। बट यहाँ पे हम देखते हैं कि ये इलास्टिक कोलिजन होता है, डायरेक्ट इंटरेक्शन होती है फोटोन और फोटो इलेक्ट्रॉन के बीच में, इसीलिए कोई भी टाइम लैग यहाँ पे नहीं होता है।
Check, check it.